सुशांत सिंह राजपूत केस में जांच के लिए सीबीआई की टीम अब मुंबई आ गई है। हालांकि अब जो है सीबीआई की टीम के पास डेडलाइन है कि सात दिन में उनको ये पूरा केस इन्वेस्टिगेट करना है। एक प्रॉपर प्लानिंग के साथ जो है सीबीआई की टीम वापस आई है। उन लोगों की लिस्ट बनाकर कि उनको किसका बयान दर्ज करना है और किस तरीके से ये पूरी जांच होगी, क्योंकि इतने दिनों बाद जो है जब वो वापस आई है तो इस दौरान जो है उन्होंने पूरा केस का एनालिसिस किया है। न्यूज़ अठारह का दावा है कि सीबीआई दिशा केस से इस केस को जोड़कर नहीं देख रही है, उनको दिशा और सुशांत के बीच में कोई भी लिंक नहीं मिला है। हालांकि वो फिर भी हर चीज़ के लिए श्योर होना चाहती है और इसीलिए वो कई लोगों को फिर से समन भेज सकती है, जिसमें सुशांत के घर काम करने वाले नीरज, केशव, दीपेश, सैमुअल समेत rhea chakraborty को फिर से बुलाया जाएगा। इतना ही नहीं, नीर सिद्धार्थ पिठानी को भी फिर से बुलाए जाने की चर्चा है। लेकिन न्यूज़ अठारह का दावा है कि सीबीआई को दिशा और सुशांत केस के बीच में कोई लिंक नहीं मिला है। हालांकि एक आई विटनेस ने न्यूज़ नेशन में दावा किया था कि उसने उस पार्टी को देखा है, वो खुद उस पार्टी में शामिल था। उस आई विटनेस की जितनी भी टेस्टिमनी है वो सीबीआई को सबमिट कर दी गई थी। सीबीआई उसको भी जांच करेगी, उसको भी देखेगी, लेकिन उनको अभी तक की अपनी जांच में दिशा और सुशांत के बीच में कोई लिंक सामने नहीं आया है। इतना ही नहीं, सीबीआई जो है एम्स की रिपोर्ट फाइनल आई है या नहीं, इस पर किसी भी तरह का कोई औपचारिक बयान नहीं दिया है उन्होंने। और उन्होंने अभी तक एक ही स्टेटमेंट इशू की है जिसमें उनका कहना है कि हमने किसी भी एंगल को रूल आउट नहीं किया है। रिया को अभी तक क्लीन चिट नहीं मिली है। इस तरह का जो है सीबीआई सूत्रों से खबर आ रही है कि अबेटमेंट टू सुसाइड जो एक चार्ज था वो अभी तक वो एफआईआर सीबीआई के पास है। ऐसे में जब तक वो फाइनल रिपोर्ट जो है सबमिट नहीं करते तब तक उसी एफआईआर पर उनका काम चल रहा है। तो जाहिर सी बात है कि अभी तक रिया को किसी तरह की कोई क्लीन चिट नहीं मिली है। वहीं सीबीआई को दिशा के साथ सुशांत केस का कोई लिंक नहीं मिला, ये खबर भी सामने आ रही है।